कि अच्छी के अंदर टार्गेट फेकी विकेंट बढ़िया गेन बाजी डाइरेक्ट थ्रो यहां पर शायद विकेट मिल सकता था हाना हाना में रन तो चुरा लिया लेकिन यहां पर रन मिला है थोड़ा सा धीमाज थ्रो था और इस तरह से गेनबाज जो है वो मुस्तकीम अ के लिए यहां पर किस तरह की फिल्डिंग लगाई है उसके पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हम लोग थोड़ा सा यहां पर समय क्योंकि विकेट पर के करीब यहां पर एक एक फाइन लिग रखावा शॉटर मैं एक है और इसके बाद एक गली है कवर है डिपिश कवर है यह कि लोड़ी के कप्तान कि लेक अपर अपर अपना इनाम लेकिन लेकिक अप्तान सल्मान किसको वहां पर भेज़ दे लिए यहां पर एक पासर पे का अप्या है आपके टीम को कितने अफ़ते हासिल की ती कुष्ट अटकरे के जानिब से हैं यह उन्होंने कुष्ट अच्छे बहुत बढ़िया टीम हम किसी से कमने इस तरह का मकाबिल आप देखेंगे शाइक इने किर्केट की तेदाद यहां पर काफी अच्छी है क्योंकि दोनों टीमें भी अच्छी है मैच आच के बहुत अच्छे कल ओपन राउंस के मैच रहेंगे उसके बारे में भी म टार्गिट की वी गेंज नपाई की गेंज बहुत बैसितरीं गेंथी ऑची गेंथी वहां पर हेलीकोड था जैम ना चाहते हैं और लेकिन वहां पर मिच कर बैठे गेन और बले का कोई संपर रहो सकाए यहां वां पर गड़ीक धिजिक दिकेट गश्टाए कर रहे हैं तो है लेकिन क्या और वाला मोकाबना मोर के तयारा निंगu के लाद्ट के तुने PM के कफा लियों कि अपने किलाडियों को कए कि मूर अबु का मेंुगाय कुं म2 रूली मुस्तकिम काफी लंबा रना अप्तीज गस्केदारे के करीब से दोर रहे लेकिन आराम के साथ दोर दे दोरने का इस्टाइल उनका अच्छा है अच्छी गेन पैट पर लगी वहां पर नदीम जैसे खिलारी को अगर बान कर रखा है आप समझ सकते हैं नदीम किस सहली के खिल गेन बाजी हो रहे यह बहुत ही बढ़िया गेन बाजी और इस तरह से रण पर अंकुछ लगाया है मसला का इसको रिस वक्त हुआ है तीन रन और गेंदे हुई है पांच गेंदे तीन रन दो डॉट गेंदे उसमें अच्छी गेन बाजी पहली बाल पर नदीम ने एक रन दिन ने फिर उसके बाद एक रन लिया फिर नदीम ने एक रन लिया इसे कुल मिलाकर तीन दरन बने हैं पाज गेंदों में वेल डन वेल बॉल इसके चार चार और का मैंच है भी मध्यान में रखें दोनों टी में पावर प्ले एक रहेगा तो अब यहां फिल्डिंग में परिवर्थन किया रहा है पॉइंट के उपर एक फिल्डर को तैनाइत किया रहा है नहीं गली के शेत्र में उनको लगाया जा रहा है तो यहां पर थोड़ी सी चेंजिंग की फिल्डिंग में लेकिन इस वार राउंड और दो विकेट दोड़ते विए अच्छा शॉट ले इस तरह से इस एक रण के साथ इसकोर जहां पहुंचाए चार रण एक वर पहली और समाप फॉर्स वर हैस बेन कंप्लेड़ बहुत ही बढ़िया और पेकी है यहां पर मुस्तकीम क्या और पेकी हाइड का सही फाइदा मिर रहा था उनको चार रण दिये उन्होंने अपने इस और में आप यहां पर गोरेगाउ का जो शाहिन की करके कलब ने जो सरपंच चशक 2022 रखा यहां पर देख रहें आप आप यूटीब की मादम से देख रहे हैं ड्रीम्स किर्केट का मादम से लाइव परसरन स्दा किया जा रहा है और बैटे लगातार तीनिनों से तो अब यहां पर अच्छा खासा यहां पर मैच यहां पर चलता हुआ और इस मैच के लिए देखना यह है कि अब यहां पर के खाली का लीदेगें बाग आप खाली गेंबाज करते वे अच्छी वस्ट दोनों अपने इलाकी के मजबूत आर मुस्ताकम टीमें अच्छो टीमें फिर वादर में कुल मिला कर दो तीन टीमें उसमें से एक टीम हैं यह लेकिन यहां पर मसला पहली ओर में सिर्फ चार न मनाएं लेकर किरकेट है किरकेट में कुछ भी हो सकता है यह यह ले आपर कॉर्ड ब्याइंड क्या पिल खुद छोड़ दिया है स्पोर्ट में इस पीड देखिए अपना विकेट खुड दिया है वहां पर उनने बता दिया क लेकिवाउट है इसके बाद होने वाला मॉकाबला जो है वह मूर मॉकाबला कुछ कंज लो लिए रहे अधिक दूनों कर्टीप के कप्तान जो है वो अपने किलाड़ के साथ तयार रहे है चार और का एम रहेगा एख जो है वह पार प्लेकर रहेगा और जो भी वाइन है वो पाइनला क्वामी काना कवानी होगे सो प्लीज नोद आफ दिस गे घर विल बेश्ट बेश्ट बिट्वेन आप लोग रिए जो लोग थे सोग्वाज विए दो अधिज ओन दो बैच और इसके बाद उनके मकाबले में रहेंगे मूर मूर भी बहुत अच्छे तरीके से जो है पते हैं पते हासिल करते ही आप देखते हैं कि अगला मैच कैसा खेलते हैं दोनों बीटी में और को लगाया है पांके रिदम अच्छा अनुशासन के साथ गरण जो सी बर्ति रन नहीं दिए अपने और में सिर्फ नदीम जैसा खिलारी स्ट्रैक पर रहते हैं अब इर्शाद आये खेलने के लिए नदीम के बहाई ये लेकिन इस वक्त वह रूप में आए सलाव दिन को पहले भेजा था जानते हैं एक दूसरे खिला रही हो को एक दूसरे टीम को जानते हैं अच्छी तरह से इसलिए वो प्लान किया गाया था हमारे महमान इस वक्त रुखसती ले रहे हम से जुदा होने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो यहां पर आए अमीन काजी अलताफ काजी और उनके दूसरे ब्रदर तो इनका बहुत बहुत शुक्रिया और हम चाहेंगे कि वो कल भी आए यहां पर कल भी आए आना है दॉट बॉट आए यहां पर शायद काज हो सकता है इर्शाद की इनका कातिमा होता हुआ यूचाद बैक तो यह एक मस्तला के दुरूष्ठी कों से खराब किरके जलता हुआ सलाव दिन के बाद फारन आउट हुए यहां पर इर्शाद एक बाल वहां आपर खेली डॉट तो अच्छी की थी लेकिन बहुत लंबा हिपाने के कोशिश में अपना विकेट गवाँ बैठे और अच्छे सफाई के साथ जो है वो लगोपांडी कि जानिव कैस लिया गया थेंक यौल तो मशिया पर अच्छी यहां पर अच्छा बताया वापा सही बताया वापाल तो मश अच्छी फेकी ती जरूर शाटों में कुछ कमी नहीं थी लेकिन जिस तरह के फेके भी थी तो गेंड जो है सिधी उपर चर्ती विक बैट के उपर चर्ती वीजिसके वज़ाए से गेंड जो है वह अच्छी वहां पर क्याश लपक लिए जो के एक्षा कोवर के उपर एक इस बीच यहां पर एक रण एक रण और एक रण के साथ इसकुर बढ़ता हुआ पांच रण मसला थोड़ी से बैक पुट पर जरूर है लेकिन अभी में मसला के उमीदें यह हैं कि नदीम को नदीम वहां पर मौजुद है मसला के दृष्टिकल से बात करेंगे लेकिन क्या गेंड बाजी हो रही है बढ़िया गेंड बाजी मुस्तकिम उसके बाद खालिद बहाद सब्सक्राइब के साथ गेंड बाजी हो रही है राउंड विकेट दोड़ा चुर क्या वहां पर और इसी को लंबा शौट खेलना चाहते देगेंड वहां पर खेला जरूर मिड़ान के ओपर वहां पर लौगान से पिल्डर आया मिड़ान से बाइन से निकलती लागान के त सिरीज आइफोन 13 प्रो का उनको एवाड मिला था वो मैंन आफ दी सिरीज राउंड विकेट अच्छी गेंथी बढ़िया गेंथी वहां पर कार्पेट के साहरे खेला गया था एक्षा को और की शेत्रे में जब तक फिल करके थो करता दोनों ने अपने अपने आपको रोग लिए दो खागेंबाजी हो रहे है बहुत ही बढ़िया गेंबाजी पर्फेक्ट ये पर्फेक्ट बॉलिंग का जो है मजारा किया गया पर कोई भी रूम ने दिया है दोनों भी गेंबाजों ने इफ्ताही और प्रेशर में डाल कर रखावाया आपर यह कारण यहें के एक प्लानिंग के साथ गेंबाजी हुई बगाएर प्लानिंग के आप लेगेंबाजी करना है नदीम को किस परकार इर्शाद को डालना है किस तरह से अमली के साथ गेंबाजी की गई और उसके अच्छे नताइट जो है नतीजे अजाबी है सामने आए और इस तरीके से जोड़ियों को जाने उनके आच्छा यह को जाने और खेल भावनाओं के साथ खेल को खेले यह सबसे अच्छी बात है और वही यहां को देखने में रहा है तो आपको खोशित आउट किया था वहां पर खेल भावनों के दुरूश्टिक कुंझ से देखा जाए तो अच्छा अच्छा शौट बहुत अच्छा शौट के सारे लगा मिड़न से लॉगन के तरफ जा रहा है जब तक वहां से पिल करके तो सिंगा से रन में रहे हैं शायद पूरे रन में एक भी ऐसा नहीं है कि डबल रन निकले वाभी तक एक भी आईसी बार नहीं हुआ है कि डबल से अच्छी रिदम के साथ कर रहे थे बहुत ही बढ़िया इसको रहे हैं तीसरा और है मसला की टीम सामने हैं इसको रहा है जो प्रेक्षक देर से आए हैं या व्यूट के माध्यम से हमें सुन रहे हैं उनके लिए बता दो कि मसला विर्द दो माश्रों चलता हुआ वहाँ पर बराएज यहां पर बराएज लगता हुआ काफी बराएज बहुत ही वहुमल्ने विकेट इड़ कि अच्छा गेन बाजी हो रही है बहुत ही बढ़िया गेन बाजी आप नदीम जैसे खिलारी को हिकमत अमली के साथ अधे प्लाणिंग के साथ गेन बाजी कर रहे हैं यकीनन यह प्लान है प्लान केदे आप एक साथ खेलते हैं रहाया ऑफिस्व का बाहर बेलकुल भी कोई इसे गेन नहीं रखी जो लेगिस्टाम पर फेकी हो मिडल साम से निकाली हो लगातार वो अटे को ही रखा और लेकिन उसके साथ लंबाई कितने अच्छे थी सबसे बहतरीन चीज जो थी वो लंबाई धिशा तो तो ही कुचारों ने दोनों ने जितने भी कैए तो यहुदा वी जोवि ये उसमें से आप तक जो के रूट्रीच अगीं दे एक लिशा के साथ लेकिन लंबाई में बदाल ज़रू ऊटीनी कि खरला दीना जात लिए । स्टेशब्क यहाँ पर अ कि मुस्ताकिम राइटा मूर्द विकेट खेला जरूर बैक टुट बॉलर खेल रहे ते गेंज जा रहे हैं मिदॉफ से लॉगन के तरफ जब तक वहां से मिदॉफ और लॉगन का फिलर दोनों आकर फिल करके तरो करते अब तक जितने भी रन मिले सिंगल से मिले डबल एक भी तीन खिलारी आउट हुए मसला के इर्शाद मुस्तकीम सारी इर्शाद सलावदीन है और नदीम आउट हुए पहले सलावदीन आउट हुए थे और यहां पर क्या विकेट नंबर चार जा पाएंगा और खालिद एक ऐसा लगा ता शायद क्या चुट जाएंगी लेकिन नह अरसलान तो इस वक्त इस्तती बहुत ही नाजुक इस्तती में क्योंकि मसला एक अच्छी जानी मानी टीम है अच्छा उसके पास अगर यहां पर स्कोर 30 के आसपास बन जाता है तो फिर मैच में रोमांच रहेंगा क्योंकि मसला के पास अच्छी गेनबाजी है हमने देखा था मसला को पुरार के विर्द गेनबाजी करते हुए अलकि वहां पर अच्छी शुरुवात हुई थी पुरार में बहुत अच्छी शुरुवात किया था माज ने तेरा रन बनाए थे लेकिन माज आउट होने के बाद पुरी इनिंग लर्खराई अर्सला नए बले बाज है एक इख्टा नहीं है कोई डबल रन नहीं है कोई चौका नहीं कोई छक्का नहीं है कि नौरन नौरन यानि गेंदे जियादा हुई है रन कम हुए यानि कुल मिलाकर गेंदे आप तक हुई है सोला और रन बने हैं नौ सोला गेंदे खेलते हुए चार विकेट के नुक्सान पर नौरन मनाए मुस्तकिम काफी लंबा रानप गोरेगावें के तरफ से गेन बाजी करते हुए राउंड विकेट आ रहे है अब लेफ्ट हैं बैट्समन के लिए और यहाल के आतों से यहां अंकल में डबल अंक में पहुंचता हुआ जा पहुंचा है ग्यारा रण लास्ट टुगो तीसरी ओर की आखिर चार चार और का मैंच है यह मैंच बहुत ही धिमा जा रहा है अगर देखा जाए तो यहां पर मसला के दुरूष्टिक कुन से स्रीरोधन के लिया से बात बहुत बढ़िया गेन बाजी अच्छी फूर्ट से उठीवी सीधी चली गई वहां पर विकेट के पर के पास हाला कि इस बार आफिस्टम से निकलती भी गेंती आपने आपको बचाने में चले गए ते वहां पर अगेंसी विकेट के पर के पास कोई रने कोई निक्सा नही गेंती तीने समापती तीन और कि समापती पर इसको अभी भी रुकावाई 11 रन यानिक फूल मिलाकर गेंदे हुई 8 रन बने हैं 11 विकेट गया है चार इस तथि बहुत ही नाजक स्थिए संकट के बादल चाहेए मस्ला के उपर क्या मस्ला सिसमें वापस ही कर पाएंगी पह लाड़ियों को रूम या बाहें खुलने क्या मुखा नहीं दिया और इसका नतीजा यह है कि अथारा गेंदों में स्कूर हुआ है नौ कि मॉदर ग्यारा बालिस नम शुशील सुचीर आ बोल राइता मूद अच अचेया आभी एक से बढ25 ए यहाँ पर द।्रार अनौ पर लेना अचाते क्या दूरा आ पर होगा हाँ दूसरा इंकेड यह रहाँ बिachment रूम अदूसरा धूर्फ शॉल्ण के नुक्सान पर तेरा रण इसके बाद जो है कि दोड़ मुकाबला मूर होने वाला है दोनों कप्तान यह इनिंग खतम होते ही फॉरान यहां पर आए और टॉस कराये प्लीज कि लोलार मूर इसके बाद टॉस कराएंगी वहां पर लेकिन यहां पर मैच बहुत अच्छा जा रहा है क्या गेन बाजी हो रही है बहुत ही बढ़िया गेन बाजी काबिले तारीफ एक से बरकर एक गेन बाज नदर आ रहे है राइटा मूर्ट विकित अगेन पहली गेन है ज अगर बात करें तो कि एक 22 के रूप में तो निगला था अलेकिन वाइड और नो उसके शेत्र में देखा जाए तो पहला गेने पहला रहने एक्ट्रा कुल मिलाकर इसको रहे चाहुदा चार विकेट के नुक्सान पर राइटा मूर्द विकेट इस बार गेन को खेला जुरू रहे से प्लैंड में वापर गिर्टी वी गेन एक रंडर मिलेगा एक रन इसकोर जापोचा पंदरा रहन आई इस्था इस्था कच्वी की ताल चाल की तरह चाल चलती वी मसला इस बार और अलतमस्षी स्वक्त वाक्त मसला की अहालत बहुत खराब क्या सोच रहे हैं तो मशावी इस बारे में हाश रवाती जटके लगे है गेन बाजी बहुत अच्छी वैश्टीन बाजी के नपी तुली गेन बाजी कोई भी रूम ने दिया आए फाजिलन दिया नहीं कोई वाइ ही कम जिसे कहते हैं अब देखना है क्या अगले तीन-चार गेंडिया है उसमें क्या कुछ रण बटोरने में कामियाब होते हैं मसला के खिलाडी थेंक्यों तो मजश सही कहां आपने फिर सेक मरतबा सुशी राइटम राउंट विकेट गिनबजी कर रहे हैं इस बार लेफेंट में के लिए गेन उठाकर खेला है कॉटेंबोल का वहां पर मौका है क्या वहां पर होंगा नहीं यह दूसरी मरतबा क्या चुटी है और इस यहां से दोरन मिलिए यह असान ही वोटा अपने पीछे दोरणी न Ε published रहेता जीतार ही इस नहीं comigo फेर फोटो के थे हुगा मॉपर पूझचे थे रियक्राइब कि में पुक्त नजिक है लिए सबस्क्रों कुए और हो चाहे 17 है राइटम राउंट विकेट और फिर से एक मर्तबा लेकिन इस बार यहां पर निची तरफ से चाहरन मिलेंगे पहला चौका वेलकम बॉर्डरी पर मसला नो बॉल और पहले ही जो है वो चौका लगा अच्छे देर आए दुरूस्त आयत के मद्रादित हो गया है यह जो दरूरत थी थोड़ा सा स्कोर बढ़ाने में और इस गेन को जो है वहां लॉंगान बांडरी की डानिप ट्रान करके ख्याला है तो यह यह पार्शनन हो जाएंगे नो बॉल भी थी 22 रख इसकोर नो और चोके के साथ इसकोर हो है 22 एक अच्छ एक अब एक स्कोर एक ऐसा जा रहा है कि वहां पर फाइट होने की संभावना है उस तरफ अब यह स्कोर जा रहा है वेल डान वेल प्लेट लेकिन गेन बाज़ों को बड़ी सक्त मेहन हुए नहीं होगा क्योंकि यहां पर फिरेट हैं अच्छी बाजी अक्षी वापसी की जब छेरन मिले ते उसके बाद जिस तरह की गेंजिस लंबाई के साथ गर बाजी कि वीकेट तु इक आपूपील के लेकिन अपिल से नहीं से कोई फाइदा नहीं हो सकता था आगर और भी होते तो क्योंकि आउट करार दिये नहीं जा सकते फिर हिट था नेमों के इसाब से उन्हें नटाट करार दिया गया और इस तरह से फिर से आपने बॉलिंग मार पर जाते वह यहां पर सुशील गेंबाजी कर रहे हैं सुची ने खुद ने अपने गेंबाजी पर क्या को पाएंगी ओ अंत में आइसा वहां पर लगा ता शाहिद गिर जाएंगी लेकिन अपने आपको संबाला और यहां पर विकेट चला गए लास्ट वर इन फ्रोग्रेस इस थाथी इस वक्त यह मसला का स्कोर एजवत तेज रन पांच विकेट गया मसला के 5 विकेट गया मसला के कि लास्ट गो आखिरी बॉल टेई रन हुए मसला कितना टार्गेट डेपाती मसला यह देखना होगा सुशिल राइट पॉर्ट विकेट और अच्छी गेंटी बढ़िया गेंट आप्सम से बाहर जाती विकेंट और यहां पर रॉन आट होंगे अमपार से अभी भी वाइट म अब मोशाचन हो चुक है मैं बहुत प्रहूंच पर जाते हुए कामिल कामिल ले गेंबाजी भी अच्छी कर रहे थे कामिल बाद में हमले अट जब एक अच्छी गेंबाजी कर रहे थे यहां पर लेकिन इस वख्तों खेलने के लिए जा रहे हैं कामिल और अब यहां पर आखिर गेन फेकेंगे इसकोर 24 रन टेवेंटी फोर अनों का टार्गेट दिया है खाली दर निक तौसीब आउट होकर पाविनल में वापिस कामिल कामिल नाइबले बाजे कामिल आखिर गेन इस पहली इनिंग के आखिर गेंगे श्रीवर्दन विर्दा मसला में चलता हूँ अच्छी पोजिशन कमांडिंग पोजिशन में श्रीवर्दन वैल बॉल मुस्तकीम खालीद और सुशील आखिर गेन चौबीस रन बनाए हैं च्छे विकेट के नुक्सान पर विकेट काफी ज्यादा गया मसला के राउंड विकेट लेफ्ट हैं बैस्मेंट के लिए है कि रिसको खेला जरूर है रण एक तो मिलेंगा दुसरे रण के लिए वहां पर दोरना चाहते हैं डाइरेक्ट वहां पर तो यकीनन और देखना ये हैं धरमपार के को आज आई आई शाये मैं समझता हूं कि यहां पर मैं उनसे इलतिमास करूँगा कि वह आकर यहां पर अपना डिसेंद दे और हम यहां पर बताएंगे कि यह जिस तरह का यहां पर अगर रन कितने आते वह देखेंगे कि पहले जब रन बने थे 24 अगर यह दो रन आते हैं तो हो जाएंगे 28 और इसारी 26 होंगे अगर एक रन आता है तो पचीस हो जाएंगे 25 या 26 इस पर रुका हुआ है यह तो पहली और जो हुई थी उसमें चार रन थे दूसरी और में तीन रन तीसरी और में चार रन और चौथी और जो है यह अभी तक निरने आना बाकी है लेकिन अब तक तेरा रन अप तक गए है और यह अगर दो रन कितने आते हैं दो या सिंगल आता है वो देखेंगे आउट है तो यहां पर आउट हैं पार आप वहां से अपना डिसन दे सकते हैं आउट ओके आउट तो एक विकेट और इस तरह से यहाँ सिर्वधन को मसला के विर्द अच्छी गेन बाजी वेल डन मुस्तकिम वेल डन खालेद वेल डन सुषिल सुषिल थोड़े से महेंगे साबित हुए चाहँ दान दिये उन्होंने सबसे महेंगी और जो है सुषिल बॉल तो यहाँ पर इस अगले इनिंग में यहाँ पर दावत दे रहा हूं हमारे को मेंटर जो यहां पर उनको अमदर क्या गया वह यहां पर आये है शिद्धिक बाटे उनको मैं वहां पर दावत देता हूं कि वह यहां पर आया मायक्रोबन समाले थेंक्यू ट्रच्वाँali हो यहां पर आये मायक्र दनको मादिक बॉल से अंड़ाएव करेंक्या पर आम है घँटाव में टे उनको मेंट एंग'S Egy-わかलाब ऑंन को में हम वहां चाले दोग woven केप्टन और गिंजलोली के केप्टन दोनों से लास ओफिशल कॉल है आपको टॉस के लिए आना है सेकेंड राउंड का आपका मुकाबला है तुरंती हमारी व्याइपी शामियाने के सामने टॉस के लिए पहुचना है सरपंच चशक गोड़े गाओं में आप सभी का अर्दि है वो केवल 24 26 रनों का है यहां पर आइकानिक खिलाडी मुझूद है टेनिस के फैसल फिर फिरे हम उनका यहां पर खुशामदीद कहते हैं और वो अपने अच्छे खेल का मजहरा करेंगे इसी उमीदे वापस्ता आए यहां पर बहुत सारे लोगों 26 का लक्षे और है ट्रिक सिक्सर के लिए शहबास भाई की तरफ से 2000 रुपे का इनाम है अगली दो टीमों के बीच में टॉस करना है वहां पर जी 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 बिल्कुल हम इसके बाद जो राउंड होगा हो मूर और किंजलोल मैं दोनों कप्तान से गुजारिश करूंगा कि यहां आए और इस मैच के लिए जो टॉस करेंगे ओ असत्फकी और सल्मान पठान मैं दोनों से गुजारिश करूंगा कि वह वहां जाए दोनों उपनर बीच मैदान पर आते हुए शुबह माओ गाउरो चार और का गेम होने हाला है चार और का गेम नदीम 26 का लक्षे 24 गेंदों पर फिल्ट की जमावट देखिए शॉट फाइनले एक शॉट थर्में डिपीज कली कवर जबके कवर पॉइंट भी रखा गया है मिडाउन इस्टेटी शेवर स्क्वार लिक अंपर की बगल में खिलारी नदीम पहली गैन हेलिकॉप्टर इस्टोग इन फिल्ट के उपर से एक्ष्टा कवर बॉंडरी के बार जाजी बून अजर चारट चारट चार्ट है लिकॉप्टर इस्टोग अभी जटास हो गया है उसमें कि लोल ने जो है टॉस जीटकर पहले बल्ले बाजी करने का फैसल किया है शुग्रिया और बहुत स्पेक्टिकलर यहां पर शॉट आफ की जानिब खेला था या शीर अधन की जानिब से खिलाडी के नाम तुमें जानता नहीं लेकिन बहतरी किसमें का स्कोर खेला था नदीम की पहले गेन पर नदीम शुबम के लिए कदमों का इस्तेमाल निकल के मार नहीं की को तो बातों में स्कोर श्री वर्दन का लक्ष है केवल 26 रहनों का फाहिम अनदीम जो बल्ले बाजी में सफल नहीं वेरते हैं इस मैच में इस तरह इंप्रॉइस तरीके से केलने की कोशीश और चुरा लिया है तुमने जो दिल को नहीं चुरा लिया है तुमने जो रन को लेक भाय के रूप में एक रनाता हुआ नो रन पे पहुंचा है स्कूर श्री वर्दन का अगला मुकाबला इंग लोल वन दर तॉस और ये लेक्टेट बैट परस्ट अगेंस मूर इस मर्दबाप पंच किया गेंग कवर मौंडरी के बार चार रन देखके तरबुजे का रंग बदलना गोड़ों ने भी चौका लगा दिया और तेज स्कूर तेरा पे पहुंचा है आदा रास्ता पार पहला वर चार रहा है अभी भी दो गेंदे बची है नदीम काफी महेंगे साभी तो रहें इसमार्दबा घुटने के बल बैटके कवर ड्राइप लगाना चाहते थे लेट रिवेट टा ओफिस्टम के बार बीडवे डॉट गें तेरा रन बीना किसी विकेट के श्री वर्दन की गेंदबाजी बहुत लाजबाब रही फिर से गेंद को खेल दिया है पीछे खिला रही है इसे कहते हैं वन्टू का फोर जहां एक रन ता वहां चार रन देड़ा ले का मसला यह कि उन्होंने मैं छोड़ दिया है एक वर की तमामती के बाद को रन बने 17 जी जी उनके पहले ही और में अगर 16 17 निकलिया और आपका डिफेंडिंडिंग स्कूर बहुत कम है तो फिर आपका बॉड़ी लेंगविज बताता है कि आप क्या सोच रहे है आपके जहन में क्या है आपने क्या सोच रखा है फैर एक जो फॉरी होतनी के लिए दूसरी और लेकर आये है कि लाड़ी बहुतरीन गेंड़ा बल्ले बाजी यहां पर किये शीरदन के दोनों भी इफ्टिताही बल्ले बाजों ने टाइमिंग बहुत खूश रहती और स् स्कूर जो स्कूर जो स्ट्रोक्स के लिए वो काबिले दीद थे देके कुट्टी में ऐसी रहती है उनके सामने जो स्कूर रहता है उस पर ही लड़ती अंतर राश्टी किर्केट में भी लोई स्कूरिंग मुकाबले काफी रोमां चक हुए है पल्लू शॉट के लिए की कि इस वक्त ऐसी जरूरत नहीं थी आप जो अपना हदफ लेका टार्गेट लेकर अपने हदफ को पा रहे थे तो कोई जलबाजी नहीं लेकिन शायद एक्साइट हो गए या और एक्साइट हो गए या वो समझते ते कि शायद मैं ये स्ट्रोक खेल सकूंगा और मजीद र कि बल्ले बाजी को आएं शुबा माउट हो के गए हैं यहां से सिर्फ नौरंच चाहिए आज की आखरी पायदान पर पहुंचने के लिए क्योंकि इस मैंच की वीजेता टीम और अगले मैंच की वीजेता टीम आखिर में ठक्राइंगी जो आज की चोटी की टीम रहेंगी चाहिन के कफ्ताने राइड आम ओर देविकेट डूंदी आप खेला है फिर गावा में गेंदे नो मेंस लेंड मेंगी है शॉट पॉइंट पे गिन को उठाया है एक रन ऑन दी राइस जब आप शॉट कहलते हैं तो असला वाले के करीब चाहिए और शॉट को बिलकुल प्रफॉर्मंस सही नहीं किया इस मैच में लेकिन हाद लग कोई बात नहीं है किरकेट है होता रहता है कि पिए राइट आम ओपर से भी केट आते में पीछे के उपर लगे शॉट फाइन लेक पे खिलारी एक और जाल में फस्ता हुआ खिलारी दूसरा जटका लगा है लेक लेकिन देर से जागी है मसला टीम हाँ जाए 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 जबाज ने जो है दो विकेट चुटके है चुटके स्कोर थोड़ा सा कम है थोड़ा साना ही काफी लेकिन इसके बावजूद जो है उन्होंने अपने गेन बाज से क्या मसाहरा दिखा दोनों खिलाडियों को आउट करने में जो है जो गेन बाजी निगेटी यह जिसको शॉट करने पर मजबूर करते हैं ते करने की बात जो है वो गेन हवा में उचलती है और क्याश लिया गया इस तरी किसे दो खिलाडियों कर वापस आए है परवेज नए बैट्समें अरबास के लिए राइट आम ओवर देविकेट आते वे इस तरह की जीत में चमतकारी के इंदबाजी करना होंगी चमतकार करना होंगा और चमतकार अगर रोज होए तो फिर उन्हें चमतकार कौन गएंगा इसमार्दबाद छोटी बैकलिफ का इस्तेमाल ओन साइड में ट्राइब करते वे वाइडिश मेड़िकेट में दोनों खिला रही है की सीरे पर और आउट हो के जारे है इस दोने जारे है तोड़ासा रशिद अबलड होता है विकेट गवाते है इस की कुछ जरुद नहीं है श्रीवर्दन को बासने से जो है वो पते की तरफ जारे है है लेकिन रशिद प्लड करते सकते है उनीस रणों चुके इस मार्दबा गेन को लॉप कर दिया है लोगान पे खिला रिये है एक और विकेट कर दूद कर दूद कर दूद कर दूद आठ जिसमें अब पिवर किया रहा है कि हिंदि और उर्दू का मिश्रण है रभ जो बुशिद्धा उसको नहारे भाद शुपके청 को कहते हैं और जो गर वीद उसको टालेत गर्वीदा उर्दू में कहते हैं जान छिरकने को तेरी नजर अश्रफी सुनी की तरह और दूसरा जो मिस्रा है नैना मदक बर्फी यह तेरी जो आखे हैं वो शराबी बर्फी है यह गाना राकी बालम ने लिखा और इसे गाया जावेद अली ने कि सभी बिल्कुल से लफजों का जो भूना हुआ था बहतरीन मोतियों से और गाना लोगों को पहुत पसंद आया उसकी जो बोल थे वो भी अच्छे है बहतरीन राइट आम और देविकेट इस मर्दबा ठन कर दिया उनसाइड में एक रन बनता हुआ स्कोर में इसकोर आगे 20 पर पहुंचा है तीन विक्टों के नुक्सान पर दोवर की समापती 20 रन दोवर में जीतने के लिए 7 रन चाहिए दूसरे मिसरे में भी कमाल कर दिया है तेरी नजर अश्रफी और बाते तेरी दो हर्फी मानो ऐसा है कि तू एक साथ दो हर्फ ले रहे हो देखिए कभी कभी ऐसा रहता है कि कहते हैं कि मुगले अज़म और शोले बन गई जो बन गई वहीं एक तर दो बार आएंगे उस तरह नहीं बना पाएंगे अज़े रन चाहिए मैच को जीतने के लिए बारा गेंदे मैच को लंबा कर लिए शिरी बर्दन ने कि हलकी आप जाकर जो खिम बड़ा रन पूरा किया लेकिन कहते हैं कि अकल ठीका ने आ गई यह बड़े शॉट में विकेट गिर रहे थे अब चोटी बैकलिफ के स्तेमाल पुश करो और खुश रहो कि ग्यारा गेंदे पांच रन है और भी गॉमेंटर इस आलाके में लेकिन कहते हैं के सिडीक भाई का Anदाज यमाया कुछ और बहतरीन कि यह जो ऊबाहरा कि जो बोल है Is इनको हुक कर दिया सीधा स्ट्रेटियम के बाहर छे रन और इस मैच को श्री वर्दन ने जीत लिया है कॉंग्राचुलेशन श्री वर्दन कि मैच खिलारी की तरफ हम चलते हैं जिन्होंने बहुत खुबसूरत के इंद बादी की पहले मेंडेटरी पावर प्ले में नहीं बलके दूसरे वर्दन में वह हैं मुस्तकिम ने दो और डालें कुल मिला कर रन दिये आठ और विक्ति ली जब कर तो बलके तर रह çıkar को री वह हैं जाओ